जैसे कि मैने प्रीवेज वीडियो में बताया मैं अपको बताऊंगा कि कैसा मेरे जो चैनल भूर मैं ने किया मि आज इम अपलोड कर से किया विए है abbiamo for अच्हहारे कमेंट आ रहे कि हमरोगों का भी चैनल है क्मर भी आयक हो गया यह बताओ कि सबसे फास्तरीका कान से कैनल अ सकते हैं अगर एक छोटे क्रिटर हो तो आपको सपोर्ट बहुत मुस्किल से मिलता है और सुबे से काफी ज़्यादा कॉल पर हूं बहुत जनका कॉल आ रहे कि भाई इस बंदे का हो गया थोड़ा help करते हैं तो मैं सबका help कर रहा हूं तो इस वीडियो को जितना हो सके भाई करना दूसरा एंड तक देखना बिकॉस इसमें एंड में भी बहुत कुछ बताने वाला हूं तो अभी तक आपने मेरा है वह वाला वीडियो ने देखा कैसे मेरा चैनल है हुआ था तो वह आपको उपर मिल जाएगा जाकर चेक आउट कर लेना सो चलो वीडियो को आपने मेरे को काफे ज़्यादा है इस situation से आउट होने के लिए एंड जितने ही मेरे सब्सक्राइबर है फॉल्वर है उसने बहुत जादा मेरे मदद किया एंड माई फैंपली सबकू समझने के लिए तो थैंकी सो मच सबको जैसी आपको मालूम चलते कि आपका email id या फिर YouTube account hack हो चुका है तो सबसे पहला step आपका क्या है कि आपको recover करने अपना email id को तो आपको description में एक link मिल जाएगा तो भाई जो second step है second step में second step के अंदर भी अंदर दो option आपको मिलता है एक होता है आपका creator creator का support होता है creator support and जो दूसरा चीज होता है वो आपका Twitter सबसे पहले बताता हूँ कि आप कैसे Twitter से अपना YouTube account ये फिर email id को recover कर सकते हो सबसे पहले आपको क्या करना है जैसे आपका account hack होगी है आपको एक tweet करना है YouTube इंडिया को yt creator को और दो तीन चीज और रहता है आप सर्च कर लेना आप वहां पर basically आप बता से तो कि ऐसे ऐसे time में मेरे साथ यह हुआ तुरंद करना है मैं पहले बोला हूँ तुरंद यह चीज करना है बाद में भाई बहुत जहमेला होता है और इसके आपको अपने email id शेर करना है आपको अपका channel URL code को copy करके वहां पर यह करना है इसको tweet कर दो आपको जितना भी दोस्त है जितना भी जान पहचान जितना भी लिंक है उस Twitter को retweet बहुत ज्यादा करवाना तो इससे क्या होता है कि जो भी YouTube इंडिया है किसी तो किसी team को आपको आपको जो tweet है वह मिल जाएगा तो वहां पर आपको reply आएगा और वहां से आप आपको मदद मिल सकता है लेकिन लेकिन भाई Twitter इतना असान ही कि आपको वहां से help मिले वहां पर आपके बहुत सारे retweets होने चाहिए बहुत सारे followers होने चाहिए तब आपको वहां पर support मिलता है अब जो दूसरा option आपके बचता है वह आपका creator studio तो creator studio भाई यह सबसे best way है 24 घंटा के अंदर आपको help किया जाएगा लेकिन यह सब को नहीं मिलता है तो मैं आपको बता तो अगर आपका account hack होता है सबसे पहले तो मैंने बोल दिया retweet यह सब कुछ कर देना उसके बाद क्या करना है कि आप देखो कि आपको किस friend के पास YouTube channel है और उसके पास 10,000 से उपर जैसी मतब यह सब होगा तो आप कैसे form बढ़ सकते हो तो यहाँ पर on screen में आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपको सबसे पहले जाना है आपको home page पर home page पर जाने का यहाँ पर आप एक icon देख सकते हैं जो कि आपका photo रहता है उसमें आपको click करने का सबसे नीचे में आप दे और यहाँ पर करने बाद आगे आपके पास option get creator support अगर यह option आपके पास नहीं आता है तो समझो कि आपके पास यह support नहीं है तो यहाँ पर में get creator support में click कर दो यहाँ पर है कि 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 लिए चाहिए आपको monetizing के लिए adsense के लिए copyright के लिए या फिर content id claim के लिए चाहिए या फिर आपको channel and video feature के लिए तो आप जी channel and video feature के लिए जाना अगर आपका channel अगर hack हुआ है तो इसके बाद में आपके यहाँ पर है request chatting option ठीक है तो आप नीचे में देखो यहाँ पर आपका है send us an email आपको यहाँ पर यह चीज़ क्लिक करना है और यहाँ पर आपके पास जो form के तरह इसे वह एक आपको यह खुल जाएगा और यहाँ पर लिखा रहेगा send an email to our support team ठीक है and यहाँ पर लिखा हुआ your you are currently signed in as this email ID ठीक है अब जितना भी आपका YouTube से बातचीत होगा यह सब आपका इस email ID से होगा यहाँ पर आया भाई पहले first name लिख लेना अपना और last name लिखना य आपको आपका इसमें home page में जाना है यहाँ पर आपको अपना channel निकालना है your channel करके और उपर में जो आ रहा है यह जो URL है इस you से लेकिए यह बस यह जो channel का जो slash है यहाँ से आपको total आपको यहां तक copy करना यह आपका हुआ URL code जो होता है ठीक है तो आपको इसको copy करना है and यहां पे आपको paste कर देना है उसके अदमें नीचे में लिखा है how can we help यहां पे आपको सब कुछ explain करना है एक और चीज यहां पे 1000W से ज्यादा अगर आपको टाइप करना है तो वह कैसे को वह भी मैं आपको बता देता हूं और यहां पे आप सब कुछ सब यहां पे आप प्रोवाइड कर सकते हैं और एक एक करके upload होगा और दूसरी बात जितना भी suppose कि वहां पे 1000 से जादा आप टाइप नहीं बता सकते हो तो क्या करना आप एक टेक्स्ट बना कि उसमें सब कुछ टाइप करके यहां पे upload कर सकते हो और यहां पे आप इसको automatic को इसको off भी कर सकते हो और नीचे submit को option है नीचे submit को option आपको submit में क्लिक करना है और यह submit हो जाएगा उसके बाद YouTube से उसका reply आएगा 24 घंटा के अंदर उसी email ID में जो की उपर में आपका लिखा हुआ है एक और छोटा से आपको trick बताता हूँ अगर आपके पास अगर creator support नहीं है तो यहां पर on screen में आप email ID देख सकते हो यूट्यूब का इससे direct भी आप mail कर सकते हो लेकिन आपको reply मिलना बहुत मुस्कील है लेकिन आप यह भी try करो मैंने कभी किया नहीं है और वहां से मेरे को यह reply आया कि है अंकी तो मतलब कि do not worry अगर हम लोग एकाउंट हो जाए हम मतलब जो owner है उसको दे दिया जाए यह जो form भरने का जो procedure वह मैं आपको बता देता हूं मैंने कहीं screenshot तो नहीं रखा लेकिन जहां तक मेरे को याद है वह मैं आपको बता देता हूं वह basically कुछ नहीं अपना information पूछेगा अपना information में आपको क्या करना है कि वह सबसे पहले ब brand account में आपको क्या करना है यहां पर काफी जन गलती करता है जिसको नहीं पता है इस जगह पर आपको क्या करना है एक नया email id create करना है और एक नया YouTube channel create करना है और YouTube channel का फिर से URL जो code होता है उस code को वहां paste करना है and वह जितना भी information मांगीगा वह सब करके बस submit कर दो and आपको फि इतना भी आपका account जो भी videos and सब कुछ सारा कुछ आपको shift करके दूसरे email id में दे दिया जाएगा so यह था सबसे fast procedure जिससे आप अपने account को recover कर सकते हैं जैसे मैंने किया 3 दिन के अंदर की 4 दिन के अदर मैंने account जो recover हो गया अब मैं बताता हूँ अगर आपका account recover हो जाता है तो आप आपको क्या next करना है जिसे आपका account फिर से hack ना हो या फिर आप अगर अभी तक आपका channel hack नहीं हो उसको safe रखने तो कैसे कर सकते हो सबसे पहला step कि आपको two way verification code को on रखना है ठीक है second चीज कि आपको अपना laptop में जाना है इधर में आपको three dot है जो भी जो जो cross है उसके नीचे उसमें आपको जाना है setting में सेटिंग में जाने के बाद में यहां पे आपका option आएगा पासवर्ड का यहां पे देख सकते हो passwords का option आ रहाए इसमें आपको क्लिक करना है और यहां पे जितने भी passwords रहते हैं मैंने पहला बता दिया 2-way verification code and second मैंने बता दिया कि आप जो यहां पर password save करके ना रखे तिसरी चीज जो भी आप अपने about section में या फिर business inquiry के लिए email id रखते हैं वो youtube वाला मत रखना भाई एक नया create कर लो उसको भाई अपने एक दूसरे handset में लगा के रखो जो भी बात वात होंगे वो दूसरे handset में होगा अगर वो email id हैग भी होता है तो कोई problem नहीं है आपका youtube channel safe रहेगा तो यह था जिससे आप अपने youtube channel को recover कैसे कर सकते हो कोई भी problem नहीं था कि मुझे message करो मैं सब का help करता हूँ so जय हिंद वन दे मातर हुआ